हेलो दोस्तों, RKMixEntertainment channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको कार्तिक माह का महत्व बताऊंगा, व्रत कथा बताऊंगा, उससे जुड़ी पूजा विधि, उससे जुड़ी सारी छोटी बड़ी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। मगर दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, भारत में वर्ष के चार माह सभी धर्मों में विशेष त्यौहार चलते रहते हैं। इन सभी त्योहारों का उद्देश्य ईश्वर ईश्वर के प्रति आस्था एवं प्रेम एकता का भाव जगाना है। दोस्तों, चौमासी या चतुर्मास के चार महीनों की विशेषता सभी प्रांतों में अलग-अलग बताई जाती है और उसका निर्वाह किया जाता है। हिंदी कैलेंडर में सबसे अंतिम माह कार्तिक का होता है। कार्तिक महीने में ही बड़े-बड़े त्यौहार मनाए जाते हैं जो भारत देश के प्रमुख त्योहारों में से हैं। वैसे तो भारतवर्ष में वर्ष भर त्योहारों का तांता लगा रहता है, लेकिन चार माह के त्यौहार तप एवं पूजा पाठ की दृष्टि से अहम माने जाते हैं। उससे कार्तिक माह में भी उपवास, पूजा पाठ एवं ब्रह्मा मुहूर्त में स्नान का विशेष महत्व है। दोस्तों, इस वर्ष 2020 में कार्तिक महीने की शुरुआत 23 अक्टूबर 2020 से हो रही है एवं यह महीना 21 नवंबर 2020 को ख़त्म हो जाएगा। इसके बाद अगन्य माह की शुरुआत होएगी। हर वर्ष इसी तरह माह आते हैं। कार्तिक हिंदी पंचांग का आठवां महीना है। कार्तिक के महीने में दामोदर भगवान की पूजा की जाती है। यह महीना शरद पूर्णिमा से शुरू होकर कार्तिक पूर्णिमा तक चलता है, जिसके बीच में कई विशेष त्यौहार मनाए जाते हैं। दोस्तों, इस माह में पवित्र नदियों में ब्रह्मा मुहूर्त में स्नान का बहुत अधिक महत्व होता है। घर की महिलाएं सुबह जल्दी उठ स्नान करती हैं। यह स्नान कुंवारी एवं वैवाहिक दोनों के लिए श्रेष्ठ है। इस माह की एकादशी, जिसे प्रबोधिनी एकादशी अथवा देव उठनी एकादशी कहा जाता है, इसका सर्वाधिक महत्व होता है। इस दिन भगवान विष्णु चार माह की निंद्रा के बाद उठते हैं, जिसके बाद से मांगलिक कार्य शुरू किए जाते हैं। इस महीने तप एवं पूजा पाठ उपवास का महत्व होता है, जिसके फलस्वरूप जीवन में वैभव की प्राप्ति होती है। इस माह में तप के फलस्वरूप मोक्ष की प्राप्ति होती है। इस माह के श्रद्धा से पालन करने पर दीन दुखियों का उद्धार होता है, जिसका महत्व स्वयं विष्णु ने ब्रह्मा जी से कहा था। इस माह के प्रताप से रोगियों के रोग दूर हो जाते हैं, जीवन विलासिता से मुक्ति मिलती है। दोस्तों, कार्तिक माह में दीपदान का महत्व होता है। इस दिन पवित्र नदियों में, मंदिरों में दीपदान किया जाता है। साथ ही आकाश में भी दीप छोड़े जाते हैं। यह कार्य शरद पूर्णिमा से शुरू होकर कार्तिक पूर्णिमा तक चलता है। दीपदान के पीछे का सार यह है कि इससे घर में धन आता है। कार्तिक महीने में लक्ष्मी जी के लिए दीप जलाए जाते हैं और संकेत दिया जाता है, अब जीवन में अंधकार दूर होकर प्रकाश देने की कृपया करें। कार्तिक में घर के मंदिर, वृंदावन, नदी के तट एवं शयन कक्ष में दीपक लगाने का महत्व पुराणों में निकलता है। दोस्तों, कार्तिक में तुलसी की पूजा की जाती है और तुलसी के पत्ते खाए जाते हैं। इससे शरीर निरोग बनता है। ब्रह्मा मुहूर्त में उठकर स्नान करके सूर्य देवता एवं तुलसी के पौधे को जल चढ़ाया जाता है। कार्तिक में तुलसी के पौधे का दान दिया जाता है। कार्तिक माह में दान का भी विशेष महत्व होता है। इस पूरे माह में गरीबों एवं ब्राह्मणों को दान दिया जाता है। इन दिनों में तुलसी दान, अन्न दान, गाय दान एवं आंवले के पौधे के दान का महत्व सर्वाधिक बताया जाता है। कार्तिक में पशुओं को हरा चारा खिलाने का भी महत्व होता है। कार्तिक माह में श्रद्धालु मंदिरों में भजन करते हैं, अपने घरों में भी भजन करवाते हैं। आजकल यह कार्य भजन मंडली द्वारा किए जाते हैं। इन दिनों रामायण पाठ, भगवत गीता पाठ आदि का भी बहुत महत्व होता है। इन दिनों खास तौर पर विष्णु एवं कृष्ण भक्ति की जाती है, इसलिए गुजरात में कार्तिक माह में अधिक रौनक दिखाई पड़ती है। दोस्तों, कार्तिक माह में कई तरह के नियमों का पालन किया जाता है, जिससे मनुष्य के जीवन में त्याग एवं संयम के भाव उत्पन्न होते हैं, जिसमें से ये इस प्रकार हैं। पूरे माह मांस, मदिरा आदि व्यसन का त्याग किया जाता है। कई लोग प्याज, लहसुन, बैंगन आदि का सेवन भी निषेध मानते हैं। इन दिनों फर्श पर सोना उपयुक्त माना जाता है। कहते हैं इससे मनुष्य का स्वभाव कोमल होता है, उसमें निहित अहम का भाव खत्म हो जाता है। कार्तिक में ब्रह्मा मुहूर्त में स्नान किया जाता है। तुलसी एवं सूर्य देवता को जल चढ़ाया जाता है। काम वासना का विचार इस माह में छोड़ दिया जाता है। ब्रह्मचर्य का पालन किया जाता है। इस प्रकार पूरे माह नियमों का पालन किया जाता है। दोस्तों, अब मैं आपको कार्तिक माह से जुड़ी जो कथाएं हैं वो सुनाता हूँ।
इसमें पहली कथा इस प्रकार है। कार्तिक मास के महात्म्य में बताया गया है कि एक गणिका थी, जवानी ढलने लगी तो उसे मृत्यु और उसके बाद की स्थिति का विचार परेशान करने लगा। एक दिन वह एक ऋषि के पास गई और अपनी मुक्ति का उपाय पूछा। ऋषि ने गणिका को कार्तिक स्नान का महात्म्य बताया। गणिका हर दिन सूर्योदय से पूर्व स्नान करके तट पर दीप जलाकर भगवान विष्णु और सूर्यदेव की पूजा करने लगी। इस पुण्य के प्रभाव से बिना कष्ट शरीर से उसके प्राण निकल गए और दिव्य विमान में बैठकर वैकुंठ चली गई। इससे जुड़ी दूसरी कहानी कथा इस प्रकार है। कार्तिक मास की महिमा का वर्णन करते हुए एक कथा देवी रुक्मणी की भी है। पद्म पुराण के अनुसार पूर्व जन्म में रुक्मणी गंगा तट पर रहने वाली एक विधवा ब्राह्मणी थी। वह नियमित रूप से गंगा स्नान करके तुलसी की पूजा किया करती थी और भगवान विष्णु का ध्यान करती थी। कार्तिक मास की ठंड में एक दिन स्नान करके पूजा करने के क्रम में इनकी आत्मा को शरीर से मुक्ति मिल गई। इनकी आत्मा के पास पुण्य की इतनी पूंजी थी कि उन्हें देवी लक्ष्मी के समान स्थान प्राप्त हो गया। इसी पुण्य के प्रभाव से वह भगवान श्री कृष्ण की पटरानी बनी। कार्तिक माह से जुड़ी तीसरी कथा इस प्रकार है। कार्तिक महात्म्य का वर्णन करते हुए भगवान श्री कृष्ण ने सत्य भामा को बताया था कि वह पूर्व जन्म में भगवान विष्णु की पूजा किया करती थी। जीवन भर कार्तिक मास में सूर्योदय से पूर्व स्नान करके वह तुलसी का दीप दिखाती थी। इस पुण्य से सत्यभामा श्री कृष्ण की पत्नी हुई। भगवान श्री कृष्ण ने बताया कि कार्तिक का महीना सभी महीनों में मुझे अति प्रिय है। जो भी व्यक्ति इस महीने में अन्नदान, दीपदान करता है, उस पर कुबेर महाराज भी कृपा करते हैं। इससे जुड़ी चौथी कथा इस प्रकार है। शंखासुर नामक असुर ब्रह्मा जी से वेदों को चुराकर भाग रहा था। वेद उनके हाथों से छूटकर समुद्र में प्रवेश कर गए। देवताओं की प्रार्थना से प्रसन्न होकर भगवान विष्णु ने कहा कि मैं मछली का रूप धारण करके अभी वेदों को लाता हूँ। उसी समय भगवान ने कहा कि अब से कार्तिक के महीने में सभी वेदों के साथ मैं स्वयं जल में रहूँगा। इस महीने में नियमित स्नान पूजन करने वाले कुबेर भी आप पर कृपा करेंगे। जो धर्मात्मा व्यक्ति इस महीने में मेरी पूजा करेगा, उसे यमलोक और स्वर्गलोक नहीं, सीधा बैकुंठ की प्राप्ति होगी। वह जन्म मृत्यु के चक्कर से मुक्त हो जाएगा। तो दोस्तों, ये आपकी इस कार्तिक माह से जुड़ी कथाएं थी। दोस्तों, कार्तिक का पूरा महीना कई त्यौहार मनाए जाते हैं। कार्तिक माह में कई तरह के पाठ, भगवत गीता आदि सुनने का महत्व होता है। यह पूरा महीना मनुष्य जाति नियमों में बंद कर ईश्वर भक्ति करता है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ मैंने आपको इस वीडियो में अच्छे से बता दिया होगा कि कार्तिक माह का क्या महत्व है, कौन-कौन सी व्रत कथाएं हैं, उसकी पूजा विधि क्या है, इससे जुड़ी सारी छोटी बड़ी जानकारी आपको अच्छे से इस वीडियो में दे दी होगी। दोस्तों, आप लोगों को अगर वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने सारे फ्रेंड्स रिलेटिव हर जगह इसे शेयर करें ताकि उनको भी ये ज़रूरी जानकारी मिल सके। और दोस्तों, कमेंट बॉक्स में आपका भी कोई कार्तिक जो ये महीना होता है इससे जुड़ी कोई भी राय है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं दोस्तों। और दोस्तों, इसी के साथ यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।